जय हिंद प्यारे साथियों, unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं सोशल और कल्चर ज्योग्राफी के जो प्रमुख ज्योग्राफर हैं उनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। और ध्यान रहे, ये हमारी बिल्कुल लास्ट क्लास है सोशल और कल्चर ज्योग्राफी की। इसके बाद सोशल कल्चर ज्योग्राफी हमारा कंप्लीट हो चुका है और फिर हम पॉलिटिकल ज्योग्राफी स्टार्ट करेंगे। तो आज की जो हमारी ये लास्ट क्लास होने वाली है सोशल कल्चर ज्योग्राफी की, इसके साथ अब आप बिल्कुल स्टिक होकर तैयारी करो और अब हम टेस्ट लेंगे, ठीक है। तो आज मैं टाइम डिसाइड करके आपको बता दूंगा कि अब हमारा टेस्ट कब होने वाला है और कौन से कंटेंट का होने वाला है, ठीक है। तो एक बार हम ज्योग्राफर के बारे में पढ़ लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं, देखो टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है हमें, और मैं क्लास लेते समय बिल्कुल ओनली फॉर ओनली स्टडी पर फोकस करता हूँ, टाइम वेस्ट करना बिल्कुल भी मैं अच्छा पसंद नहीं करता। तो सबसे पहले हम बात करते हैं होवेल के बारे में। होवेल क्या थे? एक अमेरिका के मानव शास्त्री थे। इतना सा याद कर लो, होवेल अमेरिका के मानव शास्त्री थे। और इन्होंने प्रजाति से संबंधित कुछ डेफिनेशन दी थी, इसको आप मत याद करना, केवल आपको इतना सा याद करना है कि होवेल एक अमेरिका के मानव शास्त्री थे। उसके बाद हम बात करते हैं हेडन महोदय के बारे में। देखो इनका पूरा नाम था ए सी हेडन महोदय, जो कि ब्रिटेन के एक मानव शास्त्री थे। इन्होंने रेस ऑफ मैन नाम से एक पुस्तक लिखी थी। किसके नाम से? Race of man. अब ये कब लिखी थी ये मत याद करना, वरना कंफ्यूज हो जाओगे। तो आपको याद करना है कि ए सी हेडन महोदय ब्रिटेन के एक मानव शास्त्री थे, जिन्होंने रेस ऑफ मैन नामक एक पुस्तक लिखी। इन्होंने भौगोलिक वितरण के आधार पर भारत में आठ प्रजातियों की पहचान की थी। किसके आधार पर? भौगोलिक वितरण के आधार पर। तो ए सी हेडन महोदय ब्रिटेन के एक मानव शास्त्री थे, जिन्होंने रेस ऑफ मैन नामक एक पुस्तक लिखी थी और इन्होंने भौगोलिक वितरण के आधार पर विश्व भारत को, किसको? भारत को, देखो भारत को, भारत को, इन्होंने भौगोलिक वितरण के आधार पर भारत को टोटल आठ प्रजातियों में विभाजित किया था। कितनी प्रजातियों में? आठ प्रजातियों में। अब देखो यहाँ पर इन्होंने भी एक, अ, मानव, अ, इनकी मानव प्रजातियों की एक डेफिनेशन दी थी, जिसको आपको मत याद करना क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन नहीं बनता। क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि हेडन महोदय ने 1924 में बालों की बनावट के आधार पर मानव प्रजातियों को तीन भागों में विभाजित किया था। हेडन महोदय ने 1924 में बालों की बनावट के आधार पर मानव प्रजातियों को तीन भागों में विभाजित किया था। रेस ऑफ मैन नामक 1924 में इन्होंने पुस्तक लिखी थी, जिसमें इन्होंने भौगोलिक वितरण के आधार पर भारत को टोटल आठ प्रजातियों की पहचान की थी, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ते हैं टेलर महोदय के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर ये टेलर महोदय का।
ग्रिफिथ टेलर अमेरिका के मानव शास्त्री थे और अमेरिका के ये समाजशास्त्री थे। ग्रिफिथ टेलर के बारे में बात कर रहा हूँ। ग्रिफिथ टेलर थे अमेरिका के समाजशास्त्री भी थे ये, अमेरिका के मानव शास्त्री भी थे ये, और इन्होंने रेशियल ज्योग्राफी, प्रजाति भूगोल, क्या रेशियल ज्योग्राफी प्रजाति भूगोल नामक इन्होंने एक पुस्तक छापी। अब देखो जो टेलर महोदय की जो मानव प्रजाति को लेकर जो डेफिनेशन थी ना, वो हमें याद करनी है, ठीक है। इन्होंने प्रजाति की परिभाषा दी थी टेलर महोदय ने कि मानव प्रजाति नस्ल को प्रकट करती है, ना कि सभ्यता को। टेलर महोदय ने कहा था कि भाई जो मानव प्रजाति है ना, वो एक नस्ल को प्रकट करती है, ना कि सभ्यता को। टेलर महोदय ने 1919, ये 1919 भी याद करना है आपको। जैसे हैडन महोदय में आपने 1924 याद किया था ना कि हैडन महोदय ने, एसी हैडन महोदय ने 1924 में बालों की बनावट के आधार पर प्रजातियों को तीन भागों में विभाजित किया था। ऐसे ही आपको यहाँ पर याद करना है कि टेलर महोदय ने 1919 में बालों की बनावट के आधार पर और शिरस्थ सूचकांक, जिसको हम कापालिक सूचकांक बोलते हैं, उसके आधार पर प्रजातियों को सात भागों में विभाजित किया था। इन्होंने एक सिद्धांत दिया था जिसको हम प्रवास कटिबंध सिद्धांत बोलते हैं, या फिर जिसको हम कटिबंध स्तर सिद्धांत बोलते हैं, जिसको हम इंग्लिश में जोन एंड स्ट्रेटो थ्योरी बोलते हैं, ठीक है। तो जोन एंड स्ट्रेटो थ्योरी बोल दो, चाहे प्रवास कटिबंध सिद्धांत बोल दो, चाहे कटिबंध स्तर सिद्धांत बोल दो, तीनों बात एक ही है जो कि ग्रिफिथ टेलर से संबंधित था। सिद्धांत से संबंधित जो सबसे महत्वपूर्ण बात थी वो मैंने आपको बता दी थी। तो अब आपको बताना है कि ग्रिफिथ टेलर के सिद्धांत के अनुसार सबसे प्राचीन प्रजाति कौन सी है और सबसे नवीन प्रजाति कौन सी है। जो सबसे नवीन प्रजाति है वो कहाँ पर रह रही है और सबसे प्राचीन प्रजाति है वो कहाँ पर रह रही है, ठीक है। मैंने इनकी साथ के साथ प्रजातियों को समझाया था आपको बिल्कुल क्रम से। ब्लास महोदय, देखो ब्लास महोदय फ्रांस के समाजशास्त्री और मानव शास्त्री थे, मानव भूगोलवेत्ता थे और समाजशास्त्री थे। तो ब्लास महोदय कौन थे? फ्रांस के थे, ये आपको अच्छे से याद रखना है। ये समाजशास्त्री भी थे और मानव भूगोलवेत्ता भी थे। इन्होंने प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी नामक एक किताब लिखी थी। प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी नामक इन्होंने किताब लिखी थी। प्रजाति की परिभाषा दी, मानव प्रजाति का वर्गीकरण, देखो इसको मत याद करना आप, ठीक है। तो ब्लास महोदय फ्रांस के समाजशास्त्री थे और मानव भूगोलवेत्ता थे। प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है।
लीनियस महोदय स्वीडिश भूगोलवेता थे, ये प्राणी शास्त्री थे और इन्होंने त्वचा के रंग के आधार पर प्रजातियों को टोटल चार भागों में विभाजित किया था। केवल मैं जो बोलता जा रहा हूँ आपको केवल वो वो लिखना है और उसी को याद करना है। लीनियस महोदय स्वीडिश प्राणी शास्त्री थे जिन्होंने त्वचा के रंग के आधार पर प्रजातियों को चार भागों में विभाजित किया था। उसके बाद हम पढ़ते हैं ब्लूमबैक महोदय के द्वारा। ब्लूमबैक महोदय जर्मन के मानव शास्त्री थे, प्रकृतिवादी थे। तो आपको केवल इतना याद करना है कि ब्लूमबैक जर्मन के थे और इन्होंने शिरस्य सूचकांक के आधार पर, किसके आधार पर? कपाल सूचकांक के आधार पर या सेफेलिक इंडेक्स के आधार पर या शिरस्थ सूचकांक के आधार पर मानव प्रजाति को टोटल पाँच भागों में विभाजित किया था। कून महोदय, कून महोदय ने एक पुस्तक लिखी थी द रेस ऑफ यूरोप, ठीक है, आपको पता होनी चाहिए। कून महोदय की पुस्तक का नाम है, कहीं पर यह कून भी लिखा होता है और कहीं पर यह फून महोदय भी लिखा होता है। कून आए चाहे फून आए, बात एक ही है। और इन्होंने जो किताब लिखी थी उसका नाम था the race of Europe. Kuhn या फून महोदय ने एक किताब छापी, उस किताब का नाम था रेस ऑफ यूरोप और इन्होंने मानव प्रजातियों को टोटल पाँच भागों में विभाजित किया था, ठीक है। फून महोदय ने भी मानव प्रजातियों को टोटल पाँच भागों में विभाजित किया और सबसे खास बात, इन्होंने कोकेसाइड प्रजाति का फुल डिटेल से विश्लेषण भी किया। उसके बाद हम पढ़ते हैं डेनियर महोदय। कौन? डेनियर महोदय फ्रांस के प्रकृतिवादी थे। डेनियर कौन थे? फ्रांस के प्रकृतिवादी थे। इन्होंने बालों की बनावट के आधार पर मानव प्रजाति को टोटल छह भागों में विभाजित किया था। तो डेनियर महोदय फ्रांस के प्रकृतिवादी थे जिन्होंने बालों की बनावट के आधार पर प्रजातियों को टोटल छह भागों में विभाजित किया था। उसके बाद हम पढ़ते हैं टोपिनार्ड। देखो ये मैं एक बार समझा भी चुका हूं आपको, स्टार्ट मैंने यहीं से किया था, लेकिन मैं फिर से रिवीजन भी करा रहा हूं आपको, ध्यान रखना। टोपिनार्ड महोदय फ्रांस के थे, इन्होंने बालों की बनावट के आधार पर प्रजातियों को टोटल तीन भागों में विभाजित किया था। उसके बाद हम बात करते हैं हर्बर्ट एच रिक्सले के बारे में या हर्बर्ट रिस्ले के बारे में या रिजले के बारे में, बात एक ही है, चाहे रिक्सले आए चाहे रिजले आए और चाहे रिसले आए, ठीक है। ये भी कहाँ के थे? ब्रिटेन के थे। इन्होंने सर्वप्रथम भाषा, संस्कृति आदि के आधार पर प्रजातियों को सात भागों में विभाजित किया था। तो हर्बर्ट रिसले या रिजले महोदय ने भाषा, संस्कृति आदि के आधार पर, किसके आधार पर? भाषा और संस्कृति के आधार पर प्रजातियों को टोटल सात भागों में विभाजित किया था।
अब आपको पढ़ना है हट्टन महोदय। देखो जो मेन मेन है ना वही मैं पढ़ा रहा हूँ आपको। हट्टन महोदय अंग्रेज थे ये, अंग्रेज भारतीय मानव शास्त्री थे ये। और caste in India its nature function and origin, ये इनकी दो किताबें थी, ठीक है। कास्ट इन इंडिया इनकी पहली किताब थी और its nature function and origin Hutton महोदय की दूसरी किताब थी, ठीक है। और जो हट्टन महोदय थे इन्होंने भारत की प्रजातियों का वर्गीकरण किया था। अब हम बात करते हैं गुहा महोदय के बारे में, जिसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, बी एस गुहा के बारे में। ये भारत के भौतिक मानव शास्त्री थे, जो आपको पूरा पूरा पता होना चाहिए। एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे विभाग का पहला डायरेक्टर था ये, ठीक है। किसके? एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे विभाग के पहले डायरेक्टर थे ये। इन्होंने भारत को छह प्रजातियों में व नौ उप प्रजातियों में विभाजित किया था। बी एस गुहा महोदय ने 1944 में, कब? 1944 में बी एस गुहा महोदय ने 1944 में भारत की प्रजातियों को टोटल छह मुख्य भागों में और नौ उप प्रजातियों में विभाजित किया था और एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे विभाग के ये डायरेक्टर थे। रसेल महोदय के बारे में पढ़ लो। रसेल महोदय कहाँ के थे? ब्रिटेन के थे। The caste and tribes of the central province, ये इनकी किताब का नाम था। रसेल महोदय ब्रिटेन के भारतीय प्रशासनिक अधिकारी थे, ठीक है, ब्रिटिश भारतीय प्रशासनिक अधिकारी। तो, तो केवल आपको ये याद करना है कि रसेल कहाँ के थे? ब्रिटेन के थे। और the caste and tribes of the central province इनकी पुस्तक का नाम था। उसके बाद हमें पढ़ना है निफिन महोदय और रसेल महोदय। निफिन और रसेल दोनों अमेरिका के थे। इन्होंने कल्चर वर्ल्ड नामक पुस्तक लिखी थी। और रसेल और निफिन दोनों महोदय ने क्या किया था? दोनों ने इन दोनों ने क्या किया था, रसेल महोदय ने भी और निफिन महोदय ने भी कल्चर वर्ल्ड नामक पुस्तक लिखी। दोनों अमेरिका के थे और इन दोनों ने विश्व को टोटल सात सांस्कृतिक परिमंडल और सड़सठ सांस्कृतिक प्रदेशों में विभाजित किया था। रसेल और निफिन महोदय दोनों के दोनों अमेरिका के थे और दोनों ने एक पुस्तक लिखी कल्चर वर्ल्ड, जिसमें इन दोनों ने विश्व को टोटल सात सांस्कृतिक परिमंडल और सड़सठ सांस्कृतिक प्रदेशों में विभाजित किया था। उसके बाद थॉमस व स्पेंसर के बारे में भी पढ़ लो। थॉमस व स्पेंसर, इन्होंने विश्व को टोटल सैंतीस सांस्कृतिक प्रदेशों में विभाजित किया था। तो थॉमस व स्पेंसर ने क्या किया था, थॉमस और स्पेंसर ने विश्व को टोटल सैंतीस सांस्कृतिक प्रदेशों में विभाजित किया था। फिर थोड़ा आगे चलते हैं हम, और यहाँ पर यह समाज के बारे में लिखा हुआ है, तो समाज के बारे में हमें और कुछ नहीं पढ़ना, लेकिन हमें ये चीज़ें पढ़ना है, ठीक है। तो आप इनको लिख लो। देखो पहली बात तो आप क्या लिखो, ये सारे के सारे क्या है, सामाजिक भूगोलवेत्ता हैं। क्या है, सामाजिक भूगोलवेत्ता हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछ चुका है, पिछली बार भी क्वेश्चन पूछा था, अब भी 2021 वाले पेपर में, कि निम्नलिखित में से कौन से भूगोलवेत्ता किससे संबंधित है। जैसे एक साइड राजनीतिक लिख दिया, राजनीतिक भूगोलवेत्ता, दूसरे ऑप्शन पर लिख दिया सामाजिक भूगोलवेत्ता, तीसरे पर लिख दिया भौतिक भूगोलवेत्ता, चौथे पर लिख दिया सांख्यिकी भूगोलवेत्ता, ठीक है, सामने लिख दिया भूगोलवेत्ताओं के नाम, आपस में मैच करवा लिया। तो ध्यान रहे, रक्सले महोदय, होप महोदय, पैट्रिक गिडिस महोदय, रॉक्सबी महोदय, एनी बुटियट महोदय, डॉर्विन महोदय, जैक्सन महोदय और हक्सले महोदय, ये सारे के सारे क्या हैं, सामाजिक भूगोलवेत्ता हैं। क्या है, सामाजिक भूगोलवेत्ता हैं। जिसमें जो रेक्सले महोदय है ना, इन्होंने एक पुस्तक छापी थी और इनकी जो पुस्तक था उनका नाम था ज्योग्राफी सोसिले। ज्योग्राफी के सोसिले रक्सले महोदय की पुस्तक का नाम है। The study of social geography Hope महोदय की पुस्तक का नाम है। तो the study of social geography J V Hope की किताब का नाम है। ज्योग्राफिक सोसिले रेक्सले महोदय की किताब का नाम है। तो ज्योग्राफी के सोसिले रेक्सले की किताब का नाम और the study of social geography Hope महोदय की किताब का नाम है। अब ये सारी चीजें आपको नहीं पढ़ना है। हाँ, ये, ये देखो, ये चीजें याद रखना है आपको। मेकाइवर, पेज, जॉनसन, मेकाइवर व जॉनसन, ये सारे के सारे क्या है, सामाजिक भूगोलवेत्ता है। ये आप चाहे लिख लो, मेकाइवर, पेज, जॉनसन, ये तीनों के तीनों क्या है, सामाजिक भूगोलवेत्ता है। क्या है, सामाजिक भूगोलवेत्ता।
और इनकी, इनकी पुस्तक का भी नाम याद कर लेना, जॉनसन महोदय की पुस्तक का नाम sociology a systematic introduction, sociology a systematic introduction Johnson की किताब का नाम है। तो मेकाइवर, पेज, जॉनसन और ये तीनों के तीनों क्या है, सामाजिक भूगोलवेत्ता है। जॉनसन की किताब का नाम है सोशियोलॉजी ए सिस्टमेटिक इंट्रोडक्शन। क्या हो जाता है भाई साहब ये उत्तरी, तो थोड़ा सा पेज नंबर याद हो जाता है ना। अब आपको ये नहीं याद करना है, इसमें से आपको एक भी चीज़ याद नहीं करनी है, ठीक है, क्योंकि देखो लिखना पड़ता है ये सारी चीज़ें। मैं आपको पहले भी बताया था, कुछ लोगों का एक तरीके से एटीट्यूड ये होता है कि यार आपने छोटा सी चीज़ लिखाई है, इतनी सी से क्या जेआरएफ हो जाएगा, इतनी सी से क्या नेट हो जाएगा, लेकिन वो उस इतनी सी को भी नहीं पढ़ते। उनको चाहिए रामायण महाभारत, जिसको वो कभी नहीं पढ़ते हैं, लेकिन ऐसे रहता है देख मेरे कितने नोट्स हैं, ठीक है ना। तो इसको भी आपको बिल्कुल नहीं पढ़ना है। और हाँ, ये याद कर लेना, किंग्सले डेविस की पुस्तक का नाम है ह्यूमन सोसाइटी, ठीक है। ह्यूमन सोसाइटी किसकी पुस्तक का नाम है? किंग्सले डेविस की पुस्तक का नाम है, किंग्सले डेविस, किंग्सले डेविस। पुस्तक का नाम क्या है? ह्यूमन सोसाइटी। ये भी आपको याद नहीं करना है। तो इस तरीके से ये हमारा सोशल और कल्चर ज्योग्राफी कंप्लीट हो गया है और ऑलमोस्ट सारा सारा मैंने जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट था वो कवर करवा दिया है। अब हम पढ़ेंगे पॉलिटिकल ज्योग्राफी, बिल्कुल कंटिन्यू, बिल्कुल रेगुलर, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks, bye.